नमस्कार, मैं संदीप कुमार। हम लगातार उन सियासतदानों से बातचीत करवाते हैं आपकी जो सियासत की सरजमी पर नगर परिषद चुनाव को लेकर तैयारियां कर रहे हैं और इसी फहरिस्त में हम एक ऐसे नाम से, ऐसे व्यक्तित्व से आपको रूबरू करवाएंगे जो हमारे चैनल से अलावा आपने पहले कभी नहीं देखा होगा और देखा होगा तो उनका नाम जुड़ता है सीधे सीधे कैथल के उन तमाम समाज सेवा के कार्यों से जो समाज सेवा के कार्य राजनीति से ऊपर उठकर किए जाते हैं। और हम बातचीत कर रहे हैं हिमानी गर्ग थरेजा से। जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद। मैं kaithal breaking tv का शुक्रिया करना चाहती हूँ जो मेरी आवाज़ को कैथल के लोगों तक पहुँचा रहे हैं।
जी हिमानी गर्ग जी, जिस तरह से तमाम राजनीतिक दल अपने अपने प्रत्याशियों की खोज कर रहे हैं और कांग्रेस की बात करें, आपका परिवार कांग्रेस पार्टी से जुड़ा हुआ है और आप भी चुनावी मैदान में हैं, तो कैसे देखते हैं इस चुनाव को और कितना मजबूत दावेदारी आपकी मानते हैं?
जी, मैं अपने आप को बहुत मजबूत दावेदार मानती हूँ। जैसा कि कैथल के तमाम लोग जानते हैं, मेरे पिताजी डॉक्टर पवन थरेजा जो 25 साल से राजनीति में है, कांग्रेस पार्टी से, वो अपने सिर्फ राजनीति तौर पे नहीं, पर्सनल भी अपना कैथल के लोगों की सेवा करते हैं और लोग उनको बहुत पसंद भी करते हैं।
जी जी जी। जी।
और इस टाइम पे भी वो लोगों की अपनी तरफ से पूरी सेवा करते हैं, जो अपनी तरफ से काम हो सकता है वो उनका काम कराते हैं, जिसमें कि ये चेयरमैन का ख़त्म हुए सेशन काफ़ी टाइम हो चुका है, फिर भी लोग उनको फ़ोन करते हैं कि हमारा ये काम करवा दीजिए, हमारा ये काम करवा दीजिए, और वो अपनी तरफ से कराते भी हैं।
जी।
तो वो समाज सेवा के तौर पर शुरू से ही कार्यरत हैं, वो राजनीति में भी हैं और बिना राजनीति के भी लोगों की सेवा करते हैं।
जी। जी।
तो इसलिए मैं अपने आप को ज़्यादा मजबूत दावेदार मानती हूँ कि हमें सिर्फ राजनीति नहीं चाहिए, हमें लोगों की सेवा करनी है, जो हम कर भी रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे।
जी।
अगर मैं चुनाव नहीं भी लड़ पाई, मुझे टिकट नहीं देती है पार्टी, तो भी हम ये समाज सेवा करते रहेंगे।
जी। तो हिमानी गर्ग जी, इस चुनाव को आप कैसे देखते हैं? क्योंकि पहले एमसीए के चेयरमैन का चुनाव करते थे, लेकिन अब चुनाव डायरेक्ट है, तो इसके बारे में क्या विचार है आपका?
ये तो बहुत अच्छी बात है। पहले सिर्फ जो मेंबर्स होते थे, लोग चुनते थे एक वार्ड का मेंबर, अब पूरे कैथल को, पूरे शहर को एक इंसान को चुनना है, तो सभी लोगों के पास भी मौका है अपने अपने लिए एक अच्छा उम्मीदवार चुनने का, और हमारे पास भी मौका है अपने छवि को और अच्छा करने का।
जी। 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 जी।
इससे ये भी पता चलेगा लोगों के दिल में किसके लिए प्यार ज़्यादा है।
जी।
पहले लोगों के पास ये था ही नहीं कि वो चुन सकते हैं, वो सिर्फ वार्ड का मेंबर चुन सकते थे, चेयरमैन जो भी बना उनको वही उसी के से ही काम लेना पड़ता था।
हम्म। जी। जी।
तो ये अच्छा है कि ओपन है इलेक्शन इस बार।
जी जी। तो सबसे बड़ी बात है कि ये नई बात निकल कर सामने आई। ये सवाल हमने कईयों से किया, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अपने आप को प्रदर्शित करने का ये बेहतरीन मौका है और जनता की कसौटी पर आप जितना खरा उतरेंगे उतना जनता आपका साथ देगी।
ये राजनीति की अच्छी शुरुआत होती है नगर परिषद चुनाव से। तो किन किन मुद्दों पर चुनाव लड़ने की लड़ेंगे आप लोग?
जैसा कि नगर परिषद के आम मुद्दे होते हैं, सीवेज, पानी की निकासी का और सबको स्वच्छ साफ सुथरा पानी मिले पीने के लिए, बिजली, ये नगर परिषद के आम मुद्दे हैं।
जी। जी।
जो मैंने खुद भी, मेरे को डेढ़ साल हो गया कैथल में रहते हुए, जो खुद मैंने फेस किए हैं वो भी ये मुद्दे हैं कि सड़कों पे लाइट नहीं होती, लाइट लगी भी हुई है वो ख़राब होती हैं, किसी किसी जगह पे तो लाइट है ही नहीं, बहुत अंधेरा रहता है।
जी।
रात को सड़कों पे आवारा पशु घूमते हैं जिनके कारण बहुत एक्सीडेंट होते हैं।
जी।
वो तो आवारा पशु को हटवाना यहाँ से, सर बिजली लगवाना, और बारिश आती है तब पानी खड़ा हो जाता है, उसकी निकासी नहीं होती, पूरा पूरा दिन पानी खड़ा रहता है, जिसके कारण मच्छरों की बीमारियाँ भी होती हैं, बीमारी भी फैलती है। तो सीवेज सिस्टम भी नहीं है सही, सीवेज सिस्टम को सही करना, और सड़कें, मेन सड़कें बहुत अच्छी बनी हुई हैं, लेकिन जो गलियां हैं कई कई जगह ऐसी है जहाँ पे सड़कें बनी ही नहीं हुई हैं, तो वहाँ पे सड़क बनवाना, गलियों को सही कराना, सुधार कराना, ये मेन मुद्दे रहेंगे हमारे।
जिन समस्याओं को आपने अवगत करवाया है हमारे चैनल के माध्यम से उन तमाम लोगों को जो कैथल के लोग हैं, लेकिन एक सवाल है मेरा और शायद कैथल की जनता का भी होगा, आपके ससुर यानी कि आपके पिताजी वाइस चेयरमैन रहे हैं कमेटी के, लेकिन फिर भी समस्याएं तो आपने ही गिनवा दी, ऐसा क्यों है? समस्याएं क्यों नहीं दूर हो पाई?
पहली बात तो वो उप प्रधान के पद पर थे, प्रधान के पद पर नहीं थे, और फिर भी उन्होंने अपनी तरफ से जितना हो सका था हर काम कराने की पूरी कोशिश की है।
जी। जी।
लेकिन क्या इससे पहले जो प्रधान या उप प्रधान है उनको जो भी कार्य करने पड़ते थे वो सभी मेंबर्स की सलाह से करने पड़ते थे, वो अपनी मर्जी से कोई कार्य नहीं करा सकते।
जी। जी।
इस बार लोगों को चुनना है चेयरपर्सन को, वो अपनी मर्जी से काम करा सकता है, उसको मेंबर्स की परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
जी।
इससे पहले जो भी कार्य होते थे जब सभी मेंबर्स मानेंगे वो ही काम हो सकता था, अपनी मर्जी से वो नहीं करा सकते थे। फिर भी उन्होंने अपनी तरफ से खुद पर्सनल भी काफ़ी काम कराए हैं जो कमेटी से हटकर हैं।
जी। तो ये जो सवाल आप सुन रहे थे उनके जवाब भी आपने बड़े गौर से सुने होंगे। अगला जो मेरा सवाल है उसका जवाब भी आप सुन लीजिएगा, शायद इस इंटरव्यू का पूरा निचोड़ उसमें हो सकता है। सारी बातचीत जो हम कर रहे हैं उसके बड़े अच्छे से आप जवाब दे रहे हैं। किसी राजनीतिक फैमिली बैकग्राउंड से हैं, आपके जो पीछे आपके परिवार है राजनीति में रहे हैं?
जी बिल्कुल, मेरे दादाजी भी चेयरमैन थे, मेरे पापा भी, अब तो शाम, मैं तो शाम से हूँ, भिवानी में आता है कस्बा है।
हम्म, जी
मेरे पिताजी भी अभी लास्ट जो रिसेंट सेशन था उसमें मेरे पिताजी भी चेयरमैन थे।
जी जी। तो कौन सी पार्टी से जुड़े हुए हैं?
तो वो बीजेपी से हैं।
बीजेपी से जुड़े हुए हैं।
अब बिल्कुल जी, बीजेपी से हैं।
अच्छा, तो ये गठबंधन जो आप देख पा रहे हैं यहाँ जिनसे हम वार्तालाप कर रहे हैं, ये गठबंधन एक नया गुल भी खिला सकता है। तो देखने वाली बात ये रहती है कि आगे होगा क्या। तो अगर बात करें जिस तरह के अगर पार्टी आप लोगों को टिकट ना भी दे तो क्या फिर भी चुनाव लड़ेंगे?
नहीं, अब आज़ाद उम्मीदवार की तरह हम चुनाव नहीं लड़ेंगे। पार्टी टिकट देगी हम तो ही चुनाव लड़ेंगे।
अच्छा।
अगर पार्टी टिकट नहीं देती, पार्टी जिसको भी टिकट देगी फिर उसका साथ देंगे।
अच्छा, तो अगर बात करें आपकी क्वालिफिकेशन की, शहरवासी जानना चाहते हैं कि क्या कुछ क्वालिफिकेशन है आप और आमतौर पर क्या कुछ करती हैं?
मैं पेशे से डॉक्टर हूँ, मैंने बीएमएस कर रखी है और मैं सिग्नस हॉस्पिटल में एक मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट पर भी थी।
जी। जी।
अभी रिसेंट में मेरी गुड़िया हुई है, इसलिए मैंने जॉब छोड़ रखी है। मैं वैसे दोबारा हॉस्पिटल ही ज्वाइन करूँगी।
जी।
अगर चुनाव नहीं लड़ती, टिकट नहीं मिलती तो मुझे डॉक्टर ही करनी है।
जी। जी। तो इनकी बात का एक और मतलब मैं आपको बता दूं, राजनीति में आएंगी तो भी सेवा करनी है, डॉक पेशे से डॉक्टर हैं तो भी सेवा कर रहे हैं, यानी कि दोनों मतलब एक ही हो गई। तो कैथल की जनता को क्या कुछ कहना चाहेंगे आप इस चुनाव के लिए?
आप अपनी तरफ से जो भी उम्मीदवार को वोट दें, आप सोच समझ कर वोट देना। ये नहीं कि आप किसी के दबाव में आकर या फिर ये सोच कर कि नहीं ये करा देगा, इस सोच के वोट दें। आपको पता है कि कौन काम करा रहा है अच्छे से, कौन नहीं करा रहा। महिला उम्मीदवार है, इस बार महिला की सीट है, लेकिन सबके पीछे कोई ना कोई मेल आदमी है, आदमी का साथ है और उन्हीं का ही है जो पहले से राजनीति में थे। तो आपको पता है कौन किसने अच्छे से ईमानदारी से काम किया है। जैसे मेरे पिताजी 25 साल से राजनीति में हैं, उन्होंने बहुत अच्छे से अपना कार्य किया है और बहुत ईमानदारी से किया है। कैथल का कोई भी इंसान ये नहीं कह सकता कि वो ईमानदार नहीं है। इसलिए आप अपना वोट एक अच्छे उम्मीदवार, ईमानदार आदमी को देकर अपने वोट की सराहना कीजिए, ना कि किसी के दबाव में आकर या किसी के साथ वैसे साथ देकर क्या उसको बनाए चेयरमैन और फिर आपको पछताना पड़े आगे।
तो इस बातचीत में एक वो सवाल जो हम अक्सर करते हैं उसका जवाब बिना सवाल किए आ गया कि जो महिला प्रत्याशी मैदान में होती हैं उनको कहीं ना कहीं आगे आने का मौका ही नहीं मिलता, उनकी बातचीत पुरुष रखते हैं आके, उनके जो परिवार वाले होते हैं वो रखते हैं। तो अगला जो सवाल मैं करूंगा वो सवाल बेहद अहम है। बात करें आपकी, आप चुनाव लड़ते हैं, टिकट आपको अगर मिल जाती है तो आप कितने आत्मनिर्भर हैं, कितने आप स्वतंत्र हैं अपने फैसले लेने के लिए? कहीं आपको भी अपने परिवार वालों से या फिर कहीं राजनीतिक आकाओं से तो परमिशन नहीं लेनी पड़ेगी जहां शहर के विकास की बात आ जाएगी?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैं आत्मनिर्भर हूँ, मुझे अपने फैसले लेने का भी पूरा हक है। बल्कि चुनाव लड़ने का जो फैसला है वो मेरा खुद का है। मुझे परिवार की तरफ से कोई दबाव नहीं है कि मुझे चुनाव लड़ना है, कि महिला आरक्षित सीट है तो आप चुनाव लड़िए, ऐसा कोई दबाव नहीं है मुझ पर।
अच्छा।
पर ये होता है कि साथ होता है, अगर परिवार में कोई आदमी का साथ है तो वो पहले से राजनीति में है, उनको पता है कैसे कार्य होते हैं, तो उससे हमें मदद मिलती है, ना कि हम आत्मनिर्भर नहीं है कि उन पर निर्भर हो गए हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है।
जी। जी जी।
मैं बिल्कुल आत्मनिर्भर हूँ और आत्मनिर्भर होकर ही सारे फैसले लूँगी और सारे कार्य कराऊंगी।
तो इस बातचीत को आप किस तरह देखते हैं हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। और लगातार हम उन तमाम सियासी दिग्गजों का इंटरव्यू करते हैं जो लोग चुनावी रेस में हैं, और इस इंटरव्यू को आप कैसे देखते हैं हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। और इनके साथ जो वार्तालाप हुई है उन मुद्दों को आप कितना आपके मुद्दे समझते हैं और इन लोगों को आप कितना ये समझते हैं कि ये कैथल की जनता को समझने वाले हैं, कैथल के मुद्दों को समझते हैं और उन तमाम मूलभूत सुविधाओं के बारे में सोचते हैं जो सुविधाएं आपके लिए ज़रूरी हैं, जनता के लिए ज़रूरी हैं, कैथल शहर के लिए ज़रूरी है। तो इन्हीं बातों के लिए तमाम जो खबरें हमारी हैं वो देखते रहिए। kaithal breaking tv की विशेष रिपोर्ट देख रहे हैं आप।